आज हम लोग को पढ़ना है Association for Democratic Reforms मतलब ADR के बारे में, ठीक है। तो आप जो स्क्रीन के सामने अभी देख रहे हैं वो है ADR का लोगो, उसको सील भी कह सकते हैं, वो उसका इमेज है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ADR क्या होता है, फिर हम लोग बात करेंगे वो कब फाउंड हुआ था, उसको फाउंड कौन किया था, उसके फाउंडर्स कौन कौन है, उसका वेबसाइट क्या है, उसका हिस्ट्री क्या है, उसका objective क्या है और उसका योगदान क्या है, और लास्ट में हम लोग बात करेंगे ADR रिपोर्ट क्या है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर बात करें हम लोग, ADR का फुल फॉर्म होता है Association for Democratic Reforms, ठीक है। ये इंडियन एक एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन। ये नॉन पार्टीशन है, मतलब किसी भी पार्टी का नहीं है। ये किस एरिया में काम करता है, तो ये करता है इलेक्टोरल और पॉलिटिकल रिफॉर्म्स का, मतलब कि ये राजनीति का जो पार्टीज़ है, जो राजनीति है, उसका रिफॉर्म्स के बारे में ये बात करता है, उसी एरिया में ये काम करता है, ठीक है। नेशनल इलेक्शन वॉच के साथ मिलकर के ADR जो है वो चाहता है, वो ट्राई कर रहा है कि भारत का पॉलिटिक्स में ट्रांसपेरेंसी जो है वो, पारदर्शिता जो है वो बढ़े और अकाउंटेबिलिटी जो है वो भी बढ़े, ठीक है। और जो पैसा है और मसल पावर, मतलब पैसा और जो गुंडई होता है वो जो राजनीति में, उसका influence जो है वो, उसका प्रभाव जो है वो कम से कम हो, ठीक है। अब बात करते हैं ADR ka motto के बारे में। इसका मानना क्या है? इसका मानना है कि no office in the land, मतलब धरती पर कोई भी ऑफिस, कोई भी कर्मचारी, कोई भी कार्यालय सिटीजन मतलब नागरिक होने से बड़ा नहीं होता है। No office in the land is more important than being a citizen. Citizen से बड़ा कोई भी ऑफिस धरती पर नहीं है। इसके फाउंडर्स कौन कौन है? तो उसके फाउंडर्स है त्रिलोचन शास्त्री, जगदीप एस छोकर, अजीत रानाडे, सुनील हंडा, देवनाथ त्रिपाठी और अदर्स, ठीक है। और भी बहुत सारे हैं जिसका नाम यहाँ लिखना मुश्किल हो जाता है, इसलिए नहीं लिखे, ठीक है। ये कब फॉर्म हुआ था? तो ये फॉर्म हुआ था 1999 को, उन्नीस सौ निन्यानवे को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। और इसका मेंबरशिप जो है वो सबके लिए खुला हुआ है, कोई भी इसको जाकर के ज्वाइन कर सकता है। इसका वेबसाइट क्या है? तो इसका वेबसाइट है A D R India dot O R G, ठीक है, या माई नेता M Y N E T A dot info I N F O, ठीक है। अब इसका हिस्ट्री के बारे में थोड़ा बात कर लें। तो इसका हिस्ट्री के बारे में अगर बात करें तो ADR kaise bna, देखो 1991 को, उन्नीस सौ इक्यानवे को कुछ प्रोफेसर जो है आईआईएम अहमदाबाद और बेंगलोर का एक पीआईएल दाखिल किया, एक पीआईएल दिया कहाँ पर? दिल्ली हाई कोर्ट में। किस लिए पीआईएल दिया? तो ये दिया कि बोला कि जो भी कैंडिडेट्स, जो भी उम्मीदवार इलेक्शन लड़ेगा उसको बोलिए कि वो अपना क्रिमिनल, फाइनेंशियल और एजुकेशनल बैकग्राउंड बताए। मतलब जो उसका आपराधिक बैकग्राउंड है, जो उसका पैसा का बैकग्राउंड है और जो उसका एजुकेशनल बैकग्राउंड है उसके बारे में वो बताए, तब वो आराम से इलेक्शन लड़े, ठीक है। ये पीआईएल इसलिए था। तो इस पीआईएल को दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला कि ठीक है, आपका पीआईएल सही है और इस इसके ये ऐसा होना चाहिए, ठीक है। 2000 में दिल्ली हाई कोर्ट ने ऐसा फैसला दिया। फिर जो है गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट में अपील की, तो सुप्रीम कोर्ट भी 2002 और 2003 में इस पीआईएल के बारे में बोला कि ये सही है और हर कैंडिडेट जो है, जो भी इलेक्शन लड़ेगा वो अपना क्रिमिनल मतलब आपराधिक, फाइनेंशियल मतलब व्यावसायिक और एजुकेशनल मतलब शिक्षा का जो बैकग्राउंड है, जो उसका पहले का चीज़ है, वो इलेक्शन कमीशन को बताएगा, ठीक है, इलेक्शन कमीशन को बताएगा, ठीक है। अब बात करते हैं ADR का objective के बारे में। ADR किस लिए काम करता है? ADR काम करता है to throw light into the corruption and criminalisation of political process. ये जो है रोशनी देता है, मतलब ये जो उजागर करता है, किस चीज़ को उजागर करता है? तो पॉलिटिकल प्रोसेस में, मतलब इलेक्शन विलेक्शन में जो करप्शन होता है, जो क्रिमिनलाइज क्रिमिनलाइजेशन होता है, मतलब जो उसमें क्रिमिनल वाला दिमाग लगता है, जो उसमें क्रिमिनल वाला हरकत होता है, उसको ये उजागर करता है, ठीक है। ये जो है इलेक्टोरेट जो जो वोट देने जाएगा, जो इलेक्टोरेट होता है उसको एम्पावर करता है, उसको हौसला हौसला देता है, उसको उत्साहित करता है। किस लिए उत्साहित करता है? इसलिए उत्साहित करता है कि ये जो है अब कैंडिडेट्स को, जो भी लड़ने वाला उम्मीदवार है उसके बारे में वो ज़्यादा जानकारी रख पाएगा और ये अच्छा से इन्फॉर्म हो जाएगा उस कैंडिडेट के बारे में और उसका बेटर चॉइस कर सकेगा, ठीक है। और ये चाहता है कि हर पॉलिटिकल पार्टी जो है वो अब ज़्यादा अकाउंटेबल हो, ज़्यादा अकाउंटेबिलिटी उनमें आए, ठीक है, वो ज़्यादा उसको कहें ना, वो ज़्यादा जवाबदेही उनका तय हो, ठीक है। और ये चाहता है कि इंटर पार्टी डेमोक्रेसी हो, मतलब पार्टी के अंदर भी डेमोक्रेसी हो और पार्टी का जो फंक्शंस होता है कि ये जो है वो लीडर बन गया, ये उसके नीचे आ गया, वो उसके नीचे आ गया, ये उसके ऊपर हो गया, ऐसा रैंक में, उसमें जो है पारदर्शिता हो, जनता जान सके कि ऐसा क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, ठीक है, किस लिए उसको ऊपर बना दिया, किस लिए इसको नीचे कर दिया, ये सब, ठीक है। अब ADR रिपोर्ट के बारे में अगर बात करें तो ADR का रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। हर साल हम लोग सुनते हैं, इलेक्शन होते समय सुनते हैं कि इस पॉलिटिशियन के पास इतना सारा पैसा है, इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है ट्वेल्थ पास, इस पर पंद्रह को क्रिमिनल केसेस है, ये सब हम सुनते रहते हैं। तो ये सब कहाँ से आता है? तो ADR का रिपोर्ट से आता है, ठीक है। ADR का रिपोर्ट से ही बहुत सारा इन्फॉर्मेशंस निकलता है किसके बारे में, तो पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में और पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो कैंडिडेट्स होते हैं उसके बारे में। और ये सारा जो रिपोर्ट्स होता है वो हम लोग अखबार में पढ़ पाते हैं और इलेक्ट्रॉनिक मीडियाज़ में और अलग-अलग तरह का जो मीडिया होता है उसमें पढ़ पाते हैं, ठीक है। तो ADR के बारे में, Association of Democratic Reforms के बारे में आप अच्छी तरह से समझ गए। अगर ये वीडियो सही लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और कमेंट सेक्शन में आप ये बताएं कि ADR का फुल फॉर्म क्या होता है और उसका मोटो क्या है और वो कब फॉर्म हुआ था, ठीक है। चलिए, थैंक यू।